दोस्तों लिगर और फाइनेंशल साक्षरता और जागरूता वीडियो सीरीज जो ग्रीन वेलेट और सिटीजन जस्टीस फॉरूम के माधियम से शुरू की जा रहे हैं उसमें आप सभी का स्वागत है बेंक और बारोडा का चार्ट एनलाइस करने के पहले मैं चाहता हूं कि आप सम्ट लोग ये डिस्क्लेमर को ज़रूर पढ़िये फ्रेंट्स read this disclaimer before I start analyzing the bank of बारोडा चार्ट Disclaimer में ये लिखा हुआ है कि आप अपना जो decision लेते हो आप अपने financial advisor से पुछ सकते हो और एक strategy आपको रखनी चाहिए stop loss की strategy otherwise इसमें आपका नुकसान ज्यादा हो सकता है अगर आप strategy follow नहीं करोगे तो और share market is a high market risk आप currency लो commodity लो कुछ भी लो तो आप अपने financial advisor से भी आप उस आपको खाली technical चीच बताऊंगा कि जिससे आप अपना decision और turning point of the market आप ले सकते हो जो मेरा experience in 1989 से इस market के अंदर उसका अनुबव मैं आपके साथ में share करता हूं कि मैं किस तरह से trade और investment करता हूं ताकि कम नुकसान होए और ज्यादा में ज्यादा profit कोई भी चीज शुरुआत करने के पहले हमें यह देखना चीए कि पिछले दिन अभी जैसा पिछले दिन अगर मैं पकड़ निफ्टी जो है वो three point eighty two percent बढ़ा याने अगर निफ्टी एक पॉइंट बढ़ता है तो bank निफ्टी डाई point बढ़ता है if nifty is moving one point bank nifty is moving three point eighty two percent and which was the least sector which was moving है so bank farm जो nifty farmer था वो उसके moment खाली .17 percent थी और आप देखेंगे के इसमें जितने भी थे metal ये वो fmcg small cap इन्फराग, कंजम्चन, कमोडिटीज, निफ्टी आईटी, दे वेर दे लीस पर्फॉमेंस, उनका उतना पर्फॉमेंस नहीं था, जितना बैंग निफ्टी का था, और बैंग निफ्टी अगर बढ़ती है, निफ्टी एक पॉइंट बढ़ती है, तो मैं ऐसा स्टॉक के बताऊंगा कि मैंने क्यों सिलेक्ट किया है, तो जब तक चार्ट ओपन नहीं होता है, तब तक फ्रेंट्स, बैंक ऑफ बरोडा का ये डेली चार्ट है, अगर मैं इसको पंदरा मीड में दाता हूं, तो मुझे पता चल रहा है कि मुझे किस तरह से ये चार्ट ने एक ट तुक 13 केंडल्स, the small 13 केंडल्स to come down to at this level, right, and at this level, it stayed for 1, 2, 3, 4, 5 केंडल्स, यहां पे 75 मिनिट रुका, देड़ घंडा उसको नीचे गिरने में लगा, और एक 15 मिनिट की केंडल ने जहां से वो नीचे गिरने की शुरुआत की थी, वहां ते पहुच गया, और दूसरी 15 मिन केंडल्स ने यह जो सप्लाई जोन था, जो रेसिस्टन्स जोन था, उसको ब्रेक कर दिया, तो इसका यह मतलब हो रहा है, कि अभी यहां पे जिस तरह से निफ्टी अगर एक पॉइंट बढ़ेगा, और बैंग निफ्टी धाई पॉइंट बढ़ेगा, तो यह 6-8 पॉइं यहां पे 88.80 पे रुकी हुई है, मैं वेट करूँगा, प्राइस तो कम दाउन फ्रम यह तो हीर, जब यह 79.70 पैसे पे यह प्राइस आईगी, मैं बाई करूँगा, और आइविल बेट प्राइस तो, फ्रम यह तो गो अप, तो 86 तो 88 रुपीज, और इफ द प्राइस दस नर्ट गो अप, अगर मान लीजे, हमारा यह ट्रेड हमारे फेवर में नहीं जाता है, तो हम हमारा स्टोप लॉस, 79 रुपीज के नीचे, यानि 78 रुपीज, 0.80 पैसे, पे हमारा स्टोप लॉस, रखेंगे, और हमारा ट्रेड वो जो है, वो हम स्क्वार अफ कर देंगे, तो यह trade जो है, this trade you can keep it for intraday, you can keep it for one week or you can keep it for three to four months. This creep has a potential since it has given a breakout, the near target will be 86 to 88 rupees, the next target will be 100 rupees and next target will be 120 rupees if you keep it for three to four months. But keep a stop loss and when the prices keeps on moving, then you should have keep your stop loss trailing. How you should keep on trailing? Now suppose the price starts moving from here to here, right? Then your stop loss should come here so that if the prices come down, you don't make any loss, at least you will make one or two rupees and further the prices goes up, still it goes up, then your stop loss should be moved from here to here. So if you trail this talk with a stop loss, there is chances that you will not lose money but you will keep on making money. Thank you friends for watching this movie. अएपका बहुत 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 शुक्रिया यह वीडियो वाच्च करने के लिए अगर यह वीडियो आपको पसंद लगा है तो आप इसको सब्सेराइब कीजे, आपके दोस्तों के शार्ट शेर कीजे, बेल बटन को क्लिक कीजे ताकि नया वीडियो में अगर अपल प्रवाइन